हेलो फ्रेंड्स, जैसे कि हमने पिछली वीडियो में प्रेरणा सूची और प्रेरणा तालिका पर अध्ययन किया था, आज हम उसी के ऊपर क्वेश्चंस डिस्कस कर रहे हैं जो आपसे प्रेरणा क्विज में पूछे जा सकते हैं। सो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, मिशन प्रेरणा का शुभारंभ एवं प्रेरणा तकनीकी फ्रेमवर्क का उद्घाटन कब किया गया? तो राइट आंसर है सितंबर 2019 को। सेकेंड क्वेश्चन है, विद्यालय स्तर पर मिशन प्रेरणा का लक्ष्य क्या है? आंसर is मार्च 2022 तक 80% बच्चों को फाउंडेशन लर्निंग गोल्स प्राप्त कराना। नेक्स्ट क्वेश्चन, दीक्षा का पूर्ण रूप है? आंसर है आपका digital infrastructure for knowledge sharing. Next question, prerna lakshya किन कक्षाओं से संबंधित है? तो ये हमारा कक्षा एक से पाँच तक के बच्चों के लिए है। Next question, foundation learning goals किन विषयों से संबंधित है? सो ये है हमारा भाषा व गणित से संबंधित। नेक्स्ट क्वेश्चन, अनुच्छेद को 30 शब्द प्रति मिनट के प्रभाव से पढ़ लेते हैं, यह किस कक्षा के बच्चों से संबंधित है? कक्षा तीन। नेक्स्ट क्वेश्चन, अनुच्छेद के पिछहत्तर प्रतिशत प्रश्नों को सही से हल कर पाते हैं, यह लक्ष्य किस कक्षा के बच्चों से संबंधित है? तो यह है हमारे कक्षा चार से संबंधित। नेक्स्ट क्वेश्चन, कक्षा दो के बच्चों के लिए फाउंडेशन गोल्स है, तो राइट आंसर है अनुच्छेद को 20 मिनट 20 शब्द प्रति मिनट के प्रवाह से पढ़ लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रेरणा तालिका से संबंधित कौन सा कथन सही है? फर्स्ट ऑप्शन, विद्यालयों में शैक्षिक गुणवत्ता का अनुश्रवण। सेकंड ऑप्शन, कक्षा में चस्पा किया जाना। Third option, foundation learning goals अंकित किया जाना। फोर्थ ऑप्शन, उपरोक्त सभी। तो फ्रेंड्स, इसमें तीनों ही ऑप्शंस आपके सही हैं। So option fourth is the right answer. Next question, कक्षा की प्रेरणा तालिका में दक्षता का अंकन किस प्रकार किया जाएगा? फर्स्ट ऑप्शन कक्षावार, सेकंड ऑप्शन छात्रवार या थर्ड ऑप्शन विद्यालयवार। सो राइट ऑप्शन is कक्षावार। हमें कक्षावार उन बच्चों के नेम्स लिख के उसमें उनकी दक्षता का आकलन करना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, prerna talika के अनुसार आयोजित दक्षताओं का अनुश्रवण एवं प्रमाणीकरण किसके द्वारा किया जाना है? तो यह है प्रधानाध्यापक और हमारे एआरपी के द्वारा उनका प्रमाणीकरण किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, विषयवार आधारित दक्षता का लक्ष्य किस प्रकार विभाजित करेंगे? तो आंसर है त्रैमासिक लक्ष्य के रूप में, मतलब हर तीन महीने में इससे इसका लक्ष्य हमें प्राप्त करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बच्चों कक्षा में बच्चों द्वारा अर्जित दक्षताओं से संबंधित अभिलेख है। फर्स्ट ऑप्शन prernasuchi, prerna lakshya, सेकंड ऑप्शन prernasuchi, third option prerna talika. सो जो दक्षताएँ होती हैं वो हमारी प्रेरणा तालिका में लिखी हुई हैं। So third is the right answer. Next question, विद्यालयों में शैक्षिक गुणवत्ता का अनुश्रवण किस माध्यम से किया जाना है? फर्स्ट है आपका prerna lakshya के माध्यम से, prernasuchi के माध्यम से या प्रेरणा तालिका के माध्यम से। सो राइट आंसर is prerna talika. Friends, आपकी ये प्रेरणा तालिका बहुत महत्वपूर्ण है, तो इससे आप अच्छे से स्टडी कर लीजिएगा। इसी के ऊपर आपको सभी, अ, बच्चों के अंकन करने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, लेखन के दौरान विराम चिन्ह का उचित उपयोग कर पाता है और स्वयं लेखन की त्रुटियों को सुधार पाता है, यह दक्षता निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? फर्स्ट ऑप्शन लेखन, सेकंड ऑप्शन भाषा संरचना और व्याकरण, थर्ड ऑप्शन शब्द भंडार। सो इसका राइट आंसर है भाषा संरचना और व्याकरण। नेक्स्ट क्वेश्चन, prerna talika कक्षा दो हिंदी में कितनी दक्षताओं का उल्लेख है? So right answer is fourteen. Next question, निम्नलिखित में से कौन सी दक्षता कक्षा पाँच के सामान्य गणित एवं डाटा संधारण से संबंधित है? सो, इसका आपका राइट आंसर है ऑप्शन टू, बच्चे बस या रेलवे की समय तालिका पढ़ सकते हैं। सो फ्रेंड्स, इस सेशन में हमने चार पांच क्विज के क्वेश्चंस को एक साथ कंबाइन करके आपके साथ, आपके सामने प्रस्तुत किया है। सो, आप जब अपना क्विज दें तो अपने आंसर्स एक बार इससे ज़रूर मैच कर लें। एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you.